फ्रेंड्स, अगर आपके पास 10 साल पुरानी या 15 साल 20 साल पुरानी गाड़ी है, अब चाहे two wheeler है, four wheeler है, हेवी व्हीकल है, private व्हीकल है या commercial व्हीकल है, इन गाड़ियों के चलाने को लेकर और इन गाड़ियों के Re-Registration को लेकर चार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है जिसके बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। कुछ अच्छा अपडेट है, कुछ बुरा अपडेट है, लेकिन मैंने क्या किया कि चार अलग अलग वीडियो नहीं बनाकर एक ही वीडियो में चारों अपडेट को कवर कर दिया ताकि एक तो आपका टाइम बच जाए और दूसरा ये भी है कि आपको चारों जानकारियां एक साथ मिल जाए। अब देखो, इनमें से तीन अपडेट जो है वो इंडिया के किसी भी स्टेट में कहीं पे भी आप रहते हो सभी स्टेट के लिए लागू है और एक अपडेट जो है वो दिल्ली एनसीआर के लिए है। तो शुरुआत मैं करता हूं दिल्ली एनसीआर वाले अपडेट के साथ। अगर आप दिल्ली में नहीं रहते हो, यहाँ पे गाड़ी को नहीं चलाते हो तो आप स्किप करके सीधा सेकंड अपडेट में जा सकते हो। अब देखो, यहाँ पे ये नियम आया है कि guidelines for handling over aged vehicle in public places of Delhi 2024, ये गाइडलाइन के बारे में आपको पता होना चाहिए। और इस गाइडलाइन में ये कहा गया है कि अगर आप दिल्ली की सड़कों में ओवर एज्ड व्हीकल चलाते हुए पकड़े जाते हो, अब ओवर एज्ड व्हीकल का मतलब ये हो गया कि 10 साल से ज्यादा पुरानी डीजल गाड़ियां और 15 साल से पुरानी पेट्रोल गाड़ियां, तो चालान तो पहले की तरह है, लेकिन यहां पे जो गाइडलाइन है वहां पे नियम में बहुत ज्यादा बदलाव हो गया है। एक तरफ जहां आपको पकड़े जाने पर, अगर आप car में पकड़े जाते हो, four wheeler है, तो वहां पे दस हजार रुपए का चालान कटेगा और two wheeler में कटेगा पांच हजार रुपए का चालान, लेकिन चालान देके आपकी गाड़ी को छोड़ा नहीं जाएगा। अब यहां पे आपको जो अथॉरिटी जो पकड़ रहे हो उनको अंडरटेकिंग ये देना होगा कि सिर्फ और सिर्फ तीन हफ्ते के अंदर में आप अपनी जो ओवर एज्ड गाड़ी है वहां पे क्या करोगे, पहले तो लोगे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से एनओसी, जो कि आपको बहुत आसानी से प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और एनओसी लेकर आप क्या करोगे कि तीन सप्ताह के अंदर ही जो दिल्ली एनसीआर का बॉर्डर है उससे बाहर किसी दूसरे स्टेट में अपनी गाड़ी को बेचोगे, अपनी पुरानी गाड़ी को किसी दूसरे स्टेट में क्या कराओगे, री रजिस्टर करवाओगे। ये आपको अंडरटेकिंग वहां पे देना होगा। चलो आप री रजिस्टर नहीं कराते हो तो एक और ऑप्शन है। ऑप्शन ये है कि भाई आपको अपनी जो ओवर एज्ड गाड़ी है उससे अपने किसी private जगह में, जो जगह आपका पर्सनल हो, उस जगह में पार्कड करके छोड़ देना होगा, उसे चलाना नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे कैच ये है कि जहां पे आप पकड़े जाते हो वहां से लेकर जहां पे भी आपका private प्लेस है वहां तक आप अपनी गाड़ी को चला के नहीं ले जा सकते हो, आपको टो करके ले जाना होगा। ये आपको मिलेगा सेकंड ऑप्शन। लेकिन थर्ड ऑप्शन ये भी कि आप दोनों नियम नहीं मानते हो तो आपको ये अंडरटेकिंग देना होगा कि भाई तीन हफ्ते के अंदर में आप अपनी गाड़ी की स्क्रैपिंग कराओगे, उसे स्क्रैप करवा दोगे। वैसे स्क्रैपिंग कराने से क्या क्या फायदा मिलेगा इसके ऊपर मैं चैनल पर डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फाइन भरो प्लस तीन ऑप्शन आपको दिया जा रहा है, भाई तीन सप्ताह के अंदर में आपको ये सारे काम कराने होंगे। चलो आपने अंडरटेकिंग वगैरह दे दिया, लेकिन आपने किसी भी नियम को फॉलो नहीं किया और आप दोबारा से पकड़े जाते हो दिल्ली की सड़कों में अपने ओवर एज्ड व्हीकल के साथ, तो क्या होगा, तो यहाँ पे एक तो आपको देना होगा भाई पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना, आपकी गाड़ी छोड़ी नहीं जाएगी और अथॉरिटीज के द्वारा ही आपकी गाड़ी की स्क्रैपिंग कर दी जाएगी। तो ये जो गाइडलाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिल्ली की सड़कों में अगर आप ओवर एज व्हीकल चला रहे हो तो समझ लो कि भाई इस तरह की परेशानी अब आपको हो सकती है। वैसे ये नियम सही है या गलत है, आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। वीडियो आपको अभी तक अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले। अब जो दूसरा अपडेट है वो एक खुशखबरी है। देखो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि भाई एक अप्रैल 2023 यानी कि पिछले साल से इंडिया में जो स्क्रैपिंग पॉलिसी है वो लागू हो चुका है। एक्चुअली सरकार जो सरकारी गाड़ियां हैं उन्हें डी रजिस्टर करके उनका स्क्रैपिंग कर भी रही है, लेकिन हम बात करते हैं private गाड़ियों का, commercial व्हीकल का जो आपके पास है, जो कि 15 साल से ज़्यादा पुरानी है और उसका रजिस्ट्रेशन हो चुका है फेल। तो यहाँ पे अभी तक क्या था कि जो नियम बना था वहाँ पे ये कहा गया था कि 1 अप्रैल 2024 से जो कि गुजर चुका है वहां से क्या था कि commercial गाड़ियों को री रजिस्टर करने के लिए आपको यहाँ पे फिटनेस टेस्ट अपनी गाड़ी का देना होगा, फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा, तभी वो री रजिस्टर हो पाएगी। और private गाड़ियों के लिए कहा गया था कि 1 जून 2024 से फिटनेस टेस्ट देना होगा, फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा अगर private गाड़ियों को आपको री रजिस्टर कराना है। लेकिन अभी क्या है कि यहाँ पे थोड़ा एक्सटेंड किया गया है, थोड़ा आपको छूट दिया गया है, जिसका फायदा आपको उठाना चाहिए। अभी क्या है कि ये जो नियम है उसे 1 अक्टूबर 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। उसके बाद आपको फिटनेस टेस्ट देना होगा, फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा। लेकिन उससे पहले अभी क्या है कि अगर आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, आपकी गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन है वो फेल हो गया है, तो बिना फिटनेस टेस्ट दिए हुए, बिना फिटनेस सर्टिफिकेट लिए हुए वो री रजिस्टर हो जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस जो फायदा है इसका उठाए आप कि अगर आपको गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराना है तो अभी करा ले, अगर वो बिना फिटनेस टेस्ट के हो जाएगा तो अच्छी बात है। वैसे फिटनेस टेस्ट देने के लिए, फिटनेस सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको सिर्फ दो मौका मिलेंगे और इन दो मौकों में अगर आपकी गाड़ी फिटनेस टेस्ट पास नहीं करती तो वो सीधा जाएगी स्क्रैप होने के लिए। ठीक है, तो अभी मौका 1 अक्टूबर 2024 तक आप फायदा उठाए और अपनी गाड़ी को री रजिस्टर करा ले। लेकिन ये जो नियम है वो दिल्ली एनसीआर में लागू नहीं है। दिल्ली एनसीआर का जो नियम है वो मैंने आपको पहले अपडेट में बता दिया। अब हम लोग आते हैं थर्ड अपडेट के ऊपर में। ये भी एक खुशखबरी है। देखो अगर आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन फेल हो चुका है, इसके अलावा आपकी गाड़ी में तरह तरह के बहुत सारे जो चालान है वो भी पेंडिंग है, इसके अलावा अगर आपके पास अगर commercial गाड़ी है तो आपको जो टैक्स वगैरह है वो भी भरना है, वो भी बचा हुआ है। इन शॉर्ट आपकी गाड़ी जो वो पड़ी हुई है, वो आप चला नहीं पा रहे हो, वो कबाड़ बनते जा रही है। तो यहाँ पे अभी जो अपडेट आया वहां पे आपको तीन अलग अलग जो है ऑफर्स दिए गए हैं। पहला जो ऑफर है वो उन गाड़ियों के लिए है जिनका जो रजिस्ट्रेशन है वो 2003 से पहले किया गया था। इन गाड़ियों का क्या है कि अगर आपका बहुत सारा टैक्स जो है वो बाकी है, बहुत सारा जो पेनल्टी जो चालान है वो बाकी है, तो अगर आप अपनी गाड़ी का स्क्रैपिंग कराते हो, ठीक है, तो क्या होगा, आपको 100% चालान में भी और 100% टैक्स में भी दोनों में छूट दिया जाएगा। आप स्क्रैपिंग करा दो, स्क्रैपिंग सर्टिफिकेट ले लो और फिर आपको नई गाड़ियों को खरीदने पे पाँच परसेंट दस परसेंट का छूट, ईवी को खरीदने पर रजिस्ट्रेशन जो है वो माफ हो जाएगा और बहुत सारे फायदे हैं जो इसके स्क्रैपिंग कराने से मिलते हैं, जो कि आप इस वीडियो से जान सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, अगर आपकी गाड़ी जो है वो 2003 से लेकर 2008 के बीच में रजिस्टर हुई है तो अगर आपका टैक्स बाकी है, चालान बाकी है, तो यहाँ पे आपको टैक्स पे 50% का छूट मिलेगा, चालान पे 100% का छूट मिलेगा। आप स्क्रैपिंग करा लो, सर्टिफिकेट ले लो, तो यहाँ पे आप उसका फायदा उठा सकते हो। अगर आपकी गाड़ी 2008 के बाद रजिस्टर हुई है तो यहाँ पे आपको टैक्स में कोई छूट नहीं मिलेगा, टैक्स आपको भरना होगा, लेकिन जो चालान है वहाँ पे आपको 100% जो पेनल्टी वगैरह है 100% का छूट मिलेगा। आप स्क्रैपिंग कराओ, सर्टिफिकेट लो, स्क्रैपिंग का पैसा वगैरह लो और अपना जो है नई गाड़ी को खरीद सकते हो उस सर्टिफिकेट के साथ। तो ये फायदे आपको मिलने वाले, इस नियम का भी फायदा आप उठा सकते हो। अगर आपकी गाड़ी जो है वो टैक्स बहुत ज़्यादा बचा हुआ है, चालान वगैरह पेनल्टी बहुत ज़्यादा बचा हुआ है, तो आप इसका फायदा उठा सकते हो। ठीक है, अब जो चौथा अपडेट है वो गाड़ियों के Re-Registration फीस के ऊपर में है, जो कि एक बैड न्यूज़ ही है, क्योंकि Re-Registration का जो प्राइस है वो बढ़ चुका है। जो चार्ट अभी मैं शो कर रहा हूं आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। यहां पे आप देख सकते हो कि पहले कितना प्राइस था किस व्हीकल का कैटेगरी का और अब आपको कितना पे करना होगा। वैसे आप इंडिया के किस स्टेट में रहते हो, आपके पास two wheeler, four wheeler, private vehicle, commercial vehicle कौन सी गाड़ी है और आज तक आपने अपनी किसी भी गाड़ी का Re-Registration कराया कि नहीं कराया है, ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। तो फ्रेंड्स, ये चार अपडेट थे, कुछ अच्छे न्यूज़ थे, कुछ बुरे न्यूज़ थे, तो मुझे लगा आपको बताना चाहिए, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। अगर आपके पास पुरानी गाड़ियां हैं तो आपको इसकी अच्छी जानकारी इस वीडियो से मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे, ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.